देश में लगतार पेटोल और डीजल की कीमते आसमान चूरेंगे जिसका खाम्याजा आम जनता को भुगतना पढ़ रहा है महिंगे हो रहे पेटोल डीजल के दाम की कारण आम लोगों के जेब पर सिधा सिधा आसर पढ़ रहा है और ये सीधा असर पढ़ रहा है उन लोग के उपर जिनके पास टू बीलर्स या फिर फोर बीलर्स हैं और जो लोग रोज मर रहा के जीवन में बाइक यानि की टू बीलर्स या मोटर साइकल या फिर कार का इस्तिमाल कर रहे हैं ऐसे में अगर आप भी पेटोल की लगातार बढ़ती कीमतों से परिशान हैं और अगर आप एक बजट रेंज में किफायती मोटर साइकल के बारे में जानना चाहते हैं कि कौन सी मोटर साइकल लेनी चीज़ जिसका माइलेज सबसे ज़ादा हो तो यह वीडियो आपके लिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा इस वीडियो में हम आपको ऊकर पांच मोटर साइकल से बारे माताइंगे जिसका माइलेज लगभग 90 क्लोमेटर पत लीटर के हिसाब से मिलेगा इन 5 motorcycles का जो maintenance cost है वो काफी कम है तो चलिए दरसकों ज़्यादा देर ना करते हैं हम चलते हैं अपने लिष्ट के तरफ और बात करते हैं अपने लिष्ट के 5th नंबर के बाइक से बारे में हमारी इस लिष्ट के अनुसार पांचों इस स्थान पर है Hero Splendor Plus Hero Splendor Plus में 97.2cc का air cold 4 stock single cylinder OHC engine मिलता है chain drive fuel injection technology के साथ ये engine 8 PS power generate करता है और 8 Nm torque Hero Splendor Plus का ARI mileage 65 km प्रत लेटर है जो आपको हाई पेपर लगभग 75 km प्रत लेटर का average दे सकती है Hero Splendor Plus का price शुरूता है 78,600 रूपीज और जाता है 85,000 रूपीज तक हमारी टेस्टिंग के दोरान Hero Splendor Plus ने 72 km प्रत के लेटर का mileage दिया है और अब बढ़ते हैं अपने next bike के तरफ यानि की fourth number पे जो bike है वो है बजाज प्लेटीना 110cc bike बजाज प्लेटीना 110 में 115cc 244 BHP power generate करता है और 9.81 Nm torque generate करता है इस engine से आपको 75 km पर लेटर से लेकर 80 km पर लेटर तक का mileage मिलता है जो की vary करता है आप रूलर एरियाज में riding कर रहे हैं या फिर cities में उसी हिसाब से आपका mileage कम या ज्यादा मिल सकता है बजाज प्लेटीना 110cc का price शुरू होता है 78,000 रूपीज से और जाता है 84,700 रूपीज तक जियादर सको अब हमारी इस लिस्ट में थर्ड नंबर पे है टीबियस की रेडियोन टीबियस रेडियोन में आपको 110cc का 4-stroke Duralife engine मिलता है Eco Thrust Fuel Injection Technology के साथ engine 8.08 BHP power generate करता है और 8.8 Nm torque generate करता है टीबियस रेडियोन से आपको 74 km2 लेटर का average मिलता है टीबियस रेडियोन का price शुरू होता है 66,000 रूपीज से और जाता है 81,000 रूपीज तक जिसमें dual tone disc brick वाला variant भी अवेलिवल है और अब हमारी इस लिस्ट में सेकंड नमबर पे आती है TVS की स्पोर्ट जियां दोस्तों TVS की स्पोर्ट में भी आपको 110 cc का tingle cylinder four stroke air cold spark ignition engine fuel injection technology के साथ मिलता है इको thrust fuel injection technology मिलती है जिससे आपको काफी अच्छा mileage मिल जाता है यह engine 6.1 bhp power generate करता है 8.7 nm torque generate करता है इस engine से आपको 76 km per litre का mileage मिलता है TVS sport की 90 km प्रतार्ट की top speed है TVS sport का price शुरू होता है साहे 62,000 से और जाता है 71,000 रूपीज तक यह price vary करता है आप city से हैं या फिर village से या फिर roller area से और अब हमारी इस list में first number पर जो bike है उसका mileage भी और बाइक भी बहुत ज्यादा पसंद की जाती है पोरे भारत में और सायद आप guess भी कर चुके होंगे इस bike का नाम जी है इस bike का नाम है बजाज city 100 जो की कीमत और की फायति इक मामले में सबसे नमबर एक पर बजाज city 100 में आपको 102 CC का 4 stroke single cylinder electronic injection technology के साथ powerful engine मिलता है powerful petrol engine मिलता है जो की 7.9 PS power generate करता है 8.34 nm torque generate करता है इस engine से आपको 89.5 km per litre का mileage मिलता है और 90 km प्रताहर की top speed है 90 km प्रताहर की top speed है बजाज city 100 बाइक का price चुरू हता है 56,000 रूपीज से और जाता है 63,700 रूपीज तक तो ये थी देश की सबसे ज़्यादा की फायति बाइक जिनका मैंने आपको price और mileage दोनों बताया है इसके हलामा हम आपको एक golden tip देना चाहते है उस tip में हमारे पास है आपके लिए TBS XL 100 जहां दोस्तों TBS XL 100 आपको इन सभी bikes से ज़्यादा mileage प्रोवाइड करता है आप इस पर सबसे अधी की load कहीं भी ले आ सकते हैं और ले जा सकते हैं TBS XL में आपको 100cc का 4 stock single cylinder engine मिलता है यह engine 4.3 bhp power generate करता है और 6.5 nm torque generate करता है TBS XL 100 से आपको लगभग 85 km per liter का mileage मिलता है और सबसे बड़ी बात यह है का आप इस पर सबसे ज़्यादा weight रखकर कहीं भी जा सकते हैं यह heavy duty purpose के लिए यूज होता है basically इसका price चुरू होता है 52,000 रुपीज से और जाता है 59,000 रुपीज तक TBS XL 100 most fuel efficient और एक heavy duty two wheeler है TBS XL का इस्तिमाल आप रोज मर्रा के कामों के लिए कर सकते हैं तो यह थी 5 most fuel efficient bikes इन में से कौन सी bikes आपको पसंद आई हमें comment सेक्समें जरू बताईएगा यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद